हेलो दोस्तों, welcome back again. HPSC PGT maths exam जो अभी हमारा सब्जेक्ट नॉलेज का टेस्ट होने वाला है, उसके लिए जो कंटेंट है कौन सा आपको करना चाहिए, कौन सा आपको पहले करना चाहिए, किसको प्रेफरेंस देनी चाहिए, कैसे मटेरियल को कहाँ से लेना है, कैसे उसको हैंडल करना है और कहाँ से हमें पढ़ना है, ये सारा कुछ हम डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में मैं केवल बीएससी सिलेबस से रिलेटेड बता रही हूँ आपको। बीएससी का जो कंटेंट है, लास्ट ईयर की अगर आप क्लासेस देखेंगे, जो पहले हमारा स्क्रीनिंग एग्जाम हुआ था सब्जेक्ट नॉलेज के लिए, उसमें भी मैंने आपको बताया था कि कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और वहीं से क्वेश्चंस भी लिए गए हैं। काफ़ी कैंडिडेट्स का ये कहना है कि भाई केवल तीन ही क्वेश्चन वहाँ से हैं। नहीं जी, एज इट इज़ स्टेटमेंट मैं आपको बता सकती हूँ। आज जो मैं आपको इंपॉर्टेंट टिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ, कौन से टिप्स, मतलब हमें जो बीएससी का जो सिलेबस गिवन है उसमें कैसे उन टॉपिक्स को ढूंढें, कौन सी बुक को हम लेकर चलें, क्योंकि बीएससी में तो देखोगे आप 18 बुक्स हैं हर सेमेस्टर में। इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, देखो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो वही है जो अभी एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। आप सीक्वेंस में देखते जाइएगा। जो कैंडिडेट कहते हैं केवल थ्री क्वेश्चंस ही थे ग्रेजुएशन से, नहीं जी, सात आठ क्वेश्चन तो मैं आपको करवा चुकी हूँ जिनका सोल्यूशन मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, आप उनको देख सकते हो। As it is questions Jeevan sons publication की बुक से जो हमारी हरियाणा यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में पढ़ाई जाती हैं, उनमें से लिए गए हैं। स्टेटमेंट भी चेंज नहीं की गई है, और तो आप छोड़िए, स्टेटमेंट भी एज इट इज़ है। एक आपने क्वेश्चन देखा होगा वेक्टर कैलकुलस का, तो जो भी हमारे पास रहेगा ना आ, कि हम कौन सा कंटेंट चूज़ करें, तो पहले तो हम वही लेकर चलेंगे जो हमसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, मतलब जो लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं। इसका मतलब ये कतई नहीं है कि हम केवल उन्हीं टॉपिक्स को करेंगे और बाकी का सारा जो सिलेबस गिवन है उसको हम छोड़ देंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अभी देख लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो वेक्टर कैलकुलस, वेक्टर कैलकुलस इसका क्वेश्चन पूछा गया था स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट से, क्योंकि वन टू का जहाँ तक आ, मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है कि वन टू में स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट को अभी स्किप कर दिया गया है, हटा दिया गया है। वैसे पढ़ने को आप कहीं से भी पढ़ सकते हो। सेकेंड सेमेस्टर की हमारी बुक होती है वेक्टर कैलकुलस सैम सेकेंड। कौन सी बता रही हूँ मैं? बीएससी की बता रही हूँ, सारी बुक्स जो है बीएससी की बता रही हूँ। सैम सेकेंड में बुक है वेक्टर कैलकुलस। अभी क्योंकि आपकी यूनिवर्सिटीज़ का सिलेबस भी आप अगर हिसार से बिलोंग करते हैं तो आप हिसार के अकॉर्डिंग देखोगे, है ना, लेकिन आपको मैं चैप्टर नेम भी बता देती हूँ। Okay, scalar and vector product जो हो हमारे पास है फर्स्ट चैप्टर वेक्टर कैलकुलस से केवल आपको फर्स्ट चैप्टर ही रीड करना है, फर्स्ट चैप्टर। उस बुक में एक्सरसाइज का क्वेश्चन एज इट इज़ दिया गया है, जो हमसे पूछा गया है कि ये जो वेक्टर्स है वो चार वेक्टर आपको दिए गए थे, कोप्लानर है या नहीं है। हो सकता है वन टू में भी आ जाएगा, नो प्रॉब्लम, ये कंटेंट आ जाता है। जो आर डी शर्मा पढ़ते हैं वो तो ऑलरेडी उसमें देख चुके हो कि कोप्लानर जो हमें प्रूव करना है उसकी कंडीशंस क्या होती हैं, तो वन टू में आ रही है। लेकिन ये क्वेश्चन एज इट इज़ स्टेटमेंट के साथ वेक्टर कैलकुलस के फर्स्ट चैप्टर से एक्सरसाइज नंबर I think 1.2 इससे लिया गया है, ठीक है। तो ये वेक्टर कैलकुलस की बुक के लिए पहला चैप्टर केवल आपको पढ़ना है अगर आपके पास वेक्टर कैलकुलस की बुक है। एक और मैं आपको चीज़ बता देती हूँ कि अगर आपके पास बुक्स नहीं है तो आप Telegram ग्रुप ज्वाइन करो new era maths के नेम से, वहाँ पर पूरा कंटेंट डाला गया है, बीएससी की बुक्स की पीडीएफ वहाँ पर डाली गई है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सेकेंड थिंग जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके साथ शेयर करनी है कि जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, इम्पोर्टेंट थ्योरम्स किसके, जो हमारा बीएससी का सिलेबस है, जो भी इम्पोर्टेंट जैसे कि लीनियर अलजेब्रा, लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन, इनके क्वेश्चन आए हुए हैं। और यही मैंने लास्ट एग्जाम से पहले बताया था कि दोनों टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, है ना। और जहाँ पर वेक्टर जो लीनियर अलजेब्रा है उसमें भी आप देखोगे ना तो जो हमारा sub space chapter first, vector space and sub space and second is eigen values, ये दो तो आपको बहुत अच्छे से करने हैं। रहता है linear transformations, rank and nullity, basis and dimensions. Basis and dimensions बहुत लेंथी चैप्टर है, बट आपको उसका जो बेसिक है समझना पड़ेगा। इसके जो इंपॉर्टेंट थ्योरम एंड क्वेश्चन है ये मैंने कोर्स में डाले हैं, जो new era maths एप्लीकेशन पर कोर्स आप सर्च करते हो या काफ़ी कैंडिडेट्स ज्वाइन भी कर चुके हैं, ऐसे कैंडिडेट इसको ले सकते हैं जिनका वन टू का पोर्शन बहुत स्ट्रॉन्ग है, आप खुद पढ़ सकते हैं। और बीएससी का जो कंटेंट है आप करना चाहते हैं तो वहाँ से आप ये कंटेंट बहुत ईजीली कर सकते हो, ठीक है। पूरा जो सिलेबस है आपको बहुत अच्छे से करवाया गया है। अभी टाइम के अकॉर्डिंग आपको मैनेज करना पड़ेगा, ठीक है। आप क्लासेस को देखकर मत घबराइएगा कि 400 क्लासेस है, हम उनको कैसे देख पाएंगे। आप बाकायदा सजेशन ले सकते हो क्योंकि हर कैंडिडेट का पढ़ने का अपना अपना अलग अलग तरीका होता है, है ना। तो मैं यहाँ पे आपको यहाँ पे ये बता रही हूँ कि अगर बेसिस एंड डायमेंशंस आपने बेसिक क्लियर किया है उसमें बहुत ज़्यादा थ्योरम्स हैं, इसकी इंपॉर्टेंट थ्योरम्स हर एक जो कंटेंट वहाँ पर है इन सभी के इंपॉर्टेंट थ्योरम्स, इनका आपको कंटेंट फ्री मिल जाएगा जो हमारा कोर्स है HPSC PGT के लिए। आपको करना सिर्फ इतना सा है कि HPSC PGT course open करो, एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया तो अभी तक कर लीजिए, वेबसाइट पर भी आप चेकआउट कर सकते हो। वेबसाइट हमारी W W W new era maths dot com, आप यहाँ पर भी चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। कोर्स ओपन करेंगे, फ्री स्टडी मटेरियल में जाएंगे, वहाँ पर आपको ये सारा जो क्वेश्चन मैं बता रही हूँ एज अ पीडीएफ आपको मिलेगा और ये सारा मैं सबके लिए ओपन कर रही हूँ, यानी सबके लिए फ्री कर रही हूँ, वहाँ से कोई भी देख सकता है इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। एक चीज़ और, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अनसॉल्व होंगे, ठीक है। अगर आपने इनका बेसिक क्लियर कर लिया है तो आप इन क्वेश्चन से प्रैक्टिस कर सकते हो कि ये क्वेश्चन तो हम डेफिनेटली कर लें। जो क्वेश्चंस लास्ट एग्जाम में आए हुए हैं ये सारे क्वेश्चंस मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में डाले हैं ऑलरेडी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं वेक्टर कैलकुलस से हमारा चैप्टर फर्स्ट हो गया। केवल आपको फर्स्ट चैप्टर पढ़ना है, ये बीएससी का सेकंड सेमेस्टर या फिर वेक्टर कैलकुलस की बुक आप देख सकते हो, कोई भी आपके पास होगी, किसी भी यूनिवर्सिटी में आपको मिल जाए, आप हरियाणा में कहीं भी रहते हो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। Second linear algebra, linear algebra में आपको स्टार्टिंग फर्स्ट चैप्टर से और आपको पढ़ना है eigen values and eigen problem, ठीक है, नाइन चैप्टर तक। वैसे तो देखो कंटेंट तो ये सारा दिया, दिया गया है हमारे सिलेबस में, लेकिन जो इम्पोर्टेंट आपके साथ जो अभी मैंने बताया कि इसमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट कौन सा रहने वाला है, first chapter and ninth chapter, ठीक है। अगर लीनियर अलजेब्रा की बुक आपके पास है तो आप उसमें देख सकते हो वेक्टर स्पेस एंड सब स्पेस और आइगन वैल्यूज़, ठीक है। क्योंकि ये क्वेश्चन पहले पूछे जा चुके हैं तो इस भ्रम में बिल्कुल नहीं रहेंगे हम कि इन्हीं के क्वेश्चन आएंगे, अदर चैप्टर्स के नहीं आ सकते। तो मेरा कहने का मतलब है कि इनको पहले कर लो, अच्छे से कर लो, करेंगे बाकी भी, नो डाउट, ओके। तो लीनियर अलजेब्रा के आप फर्स्ट टू नाइन चैप्टर यहाँ पे दिए गए हैं, तो पहला और नौवां ये दो चैप्टर आप अच्छे से करेंगे। Third one is Laplace transformation. Laplace transformation में आप कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ेंगे। लैप्लास ट्रांसफॉर्मेशन के Laplace transformation and inverse Laplace transformation, ये दो तो आपको करने ही करने हैं। इसके बाद अगर टाइम है तो इसके नेक्स्ट टू चैप्टर्स भी करोगे, ठीक है। टाइम बहुत कम है, I know, बहुत लिमिटेड टाइम है। इसमें हमें प्लस वन प्लस टू भी रिवाइज करना है और बीएससी का कंटेंट जिसके लिए नया है उसको बहुत दिक्कत होगी, ये मुझे पता है, लेकिन करना है तो करना है, कैसे भी करके करो या मरो वाली कंडीशन यहाँ पे है, है ना। तो लैप्लास ट्रांसफॉर्मेशन में आप दो चैप्टर करोगे, Laplace transformation and inverse inverse Laplace transformation, ये दो तो आपको करने ही करने हैं, ठीक है। ये हमारे पास होते हैं जो अपनी बीएससी की बुक्स हैं, special function, special function and integral, integral transformation, ये इस बुक के एज it is question ले गए थे जो एग्जाम में आए हुए हैं लैप्लास ट्रांसफॉर्मेशन के, ऑलराइट। और ये आपके पास है सेमेस्टर फोर्थ की बुक, ठीक है। लीनियर अलजेब्रा आपको पता ही है, सैम सिक्स्थ की बुक है, sem sixth linear algebra, alright. इसके बाद आते हैं फोर्थ टॉपिक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, analytic function. Analytic function, analytic function में आपको पूरे का पूरा चैप्टर, एक ही चैप्टर दिया गया है, आपको पूरा करना पड़ेगा, ठीक है। ये हमारे पास रहेगा real and complex, real and complex analysis, analysis, ठीक है। और ये सैम सिक्स्थ की बुक है, इसमें पांचवा चैप्टर दिया गया है एनालिटिक फंक्शन।
ऑलराइट, अब हम बात करते हैं आगे जो और भी आपके पास क्वेश्चंस पूछे गए, जैसे लिमिट का क्वेश्चन था। लिमिट का क्वेश्चन ये एज इट इज क्वेश्चन है, indeterminate form of advance calculus of semester third, ठीक है। तो लिमिट के क्वेश्चन वैसे आपने प्लस टू में बहुत पढ़े होंगे, नो प्रॉब्लम। यहाँ पर आपको चैप्टर करना है indeterminate, indeterminate forms. Indeterminate forms कहाँ से है ये चैप्टर? बहुत ही सिंपल सा है, लेकिन आप कोई भी लिमिट का क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो। इस चैप्टर से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। अगर आपने वन टू की लिमिट भी नहीं पढ़ी है और आपने ये पढ़ ली है तो आप इजीली कर पाओगे। ओके, यहाँ पर इनडिटर्मिनेट फॉर्म जो है वो सैम थर्ड बुक है हमारे पास, सैम थर्ड की है, एडवांस्ड कैलकुलस। एडवांस्ड कैलकुलस अभी जो सिलेबस चेंज हुआ है, जैसे के यू के university, C R S university, वहाँ पर ये सैम फर्स्ट में है, चैप्टर नंबर सेकंड है। आप वहाँ से भी अगर ये बुक्स आपके पास है, न्यू बुक्स आपके पास हैं, तो आप इनमें भी देख सकते हो। इनडिटर्मिनेट फॉर्म, इसका क्वेश्चन भी आया हुआ है, एज इट इज पूछा गया है। वहाँ पर कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू पूछी गई थी, एक्स टेंड्स टू जीरो, आपको जो भी लिमिट गिवन थी, और ये क्वेश्चन मैंने करवाया हुआ है आपको, ठीक है, वहाँ से आप देख सकते हो। डिफरेंशियल इक्वेशन, एक चीज़ और आप समझिएगा, इसका जो सिलेबस है ना, इसको आप थोड़ा सा समझिए। वन टू का कंटेंट और फर्स्ट ईयर का कंटेंट, फर्स्ट ईयर में आप देखोगे तो छः बुक्स है। एल्जेब्रा फर्स्ट सेमेस्टर की मैं बात कर रही हूँ, algebra, solid geometry, solid geometry में टू डी थ्री डी आ जाता है, ठीक है। टू डी थ्री डी आप यहाँ भी पढ़ते हो, वन टू में भी पढ़ते हो, लेकिन अगर आप देखोगे तो थोड़ा सा आपको हाई स्टैंडर्ड ही मिलने वाला है। नो डाउट कि एग्जाम इजी था, पीछे वाला पेपर इजी था, नो प्रॉब्लम, और कॉनिक सेक्शन का जो क्वेश्चन है वो भी बहुत ईजी आया हुआ था, है ना। तो यहाँ पर जो टॉपिक्स हैं वो थोड़े से मिले जुले हैं प्लस टू और फर्स्ट ईयर। जैसे कि वेक्टर कैलकुलस फर्स्ट ईयर का क्वेश्चन था, सेकंड सेमेस्टर का, है ना। Number theory and trigonometry, trigonometry जो हायर ट्रिग्नोमेट्री आ जाती है उसको भी आप बिल्कुल रीड कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम है तो। मेरा कहने का मतलब है कि फर्स्ट ईयर की बुक्स और प्लस टू की बुक्स दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं, अंडरस्टैंड। आगे जैसे कि ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, वहाँ पर डिफरेंशियल इक्वेशंस के अलग अलग टाइप्स दी गई हैं, वहाँ से भी आप डिफरेंशियल इक्वेशन का चैप्टर जो हो वो यानी कंटेंट जो हो वो रीड कर सकते हैं, जो कि आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। क्लियर? अब बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट तो सिलेबस हम करेंगे ही करेंगे, लेकिन जो कैंडिडेट कुछ भी रिस्क नहीं लेना चाहता, जीरो रिस्क पे, यानी कि हमें कोई रिस्क नहीं लेना, हम कर सकते हैं जितना भी हमें कंटेंट दिया जाए हम कर सकते हैं। तो फर्स्ट ईयर के आप सारी बुक्स, सारी नहीं ना तो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उनके अकॉर्डिंग आप ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया एल्जेब्रा में कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशंस हैं, कंसिस्टेंसी आपको चेक करनी है, वो आप वन टू में भी कर सकते हो बट यहाँ भी कर सकते हो, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा हाई लेवल ही मिलने वाले हैं क्वेश्चंस।
मीन्स फर्स्ट ईयर की जो बुक्स रहेंगी और जो प्लस टू की बुक्स रहेंगी वो दोनों थोड़ा थोड़ा मिक्सअप सी है। ओके, तो फर्स्ट ईयर की बुक्स को इग्नोर नहीं करना है, आपको वहाँ पे करना पड़ेगा। All right, algebra, calculus, solid geometry first semester में आते हैं। Vector calculus, ordinary differential equation, trigonometry and number theory, ये हमारे सेकंड सेम में आते हैं। तो अगर आपके पास टाइम रहता है तो ज़रूर इनके जो कंटेंट हैं, इंपॉर्टेंट कंटेंट जो हमारे सिलेबस से रिलेटेड है, ज़रूर करने चाहिए। जैसे कि डिफरेंशियल इक्वेशन दिया गया है तो इसमें आप ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन के कुछ एक चैप्टर कर सकते हो, जैसे कि फोर्थ फिफ्थ चैप्टर है ओडी का, वो आप कर सकते हो, ये बहुत हेल्पफुल रहेगा। सिक्स चैप्टर भी हेल्पफुल रहेगा। ओके, तो इस टाइप से आपको मैनेज करना है और ज़्यादा डिटेल में हम लाइव क्लास में डिस्कस करेंगे और जल्दी ही कंडक्ट करेंगे क्योंकि टाइम बहुत कम रहता है। अ, किसी का भी कोई डाउट है तो पूछ सकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बिल्कुल ना देखना भूलें। अ, ये आपके अ, जो कोर्स में फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा हर किसी के लिए। अगर बीएससी का कंप्लीट कंटेंट आपको करना है जो अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग है, इसके लिए आप ज्वाइन कर सकते हो। अ, जो कोर्स हमारा रहेगा new era maths एप्लीकेशन पर। कोई भी अगर आपकी क्वेश्चन है इससे अलग तो आप नंबर यहाँ पे दिए गए हैं, डिस्क्रिप्शन में कॉल कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye, take care.